अब तक की सबसे बड़ी सूपर डूपर हिट मूवी थी किसे करन जोहर ने प्रोड्यूस किया था और राज मॉली ने डारेक्ट किया था और मैं आपको बताओं तच में यहां आकर मुझे मूवी के उसारे सीन वगेरा याद आने लगे हैं इसो की शांगर में जाली है एक यहां पर तुपने भी फॉर और फिर्मी की स्यूटिंग होती हैं जो उनके अलिवेशन बने हुए हैं जिआप देख साथे हैं अल्देवेस्टो मुवी बनी थी उसका कारनी बनी एनी चुन आगा था इसा लग रहा है जैसे किसी कॉरें सिकी में आ गये हैं देख सकते हैं आप बहुत अच्छा लग रहा है मुझे और बहुत जादा ठक चुके हैं हम लोग क्योंकि सुबह हम लोग लेखने हैं साथ बजे से और अभी भी गूमते ही जा रहे हैं अभी तो और भी बहुत कुछ देखना वाकी है अभी अभी हम लोग ने बाहुवली का सेट नहीं देखा इसके बाद बाहुवली का सेट वह दाइड हमारी बता रहे हैं कि वह लोग को लेकर जाहेंगी यह देखी देखा लग यह अपको बैक कैमरे से दिखा जेती हूं यहां का व्यों और अच्छे से बहुत सुन्दर लग रहा है यहां का पूरा एरिया ऐसा अलग रहा है जिसी की यूरोपियन कंट्री में आ गए हैं हम दो कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि दूस्तों जितने भी माइजा लॉजिकल शोज होते हैं यह देखिए उनका सेट यह पीछे बना हुआ है और बिल्कुल भारत यह दूसरे माइकरलोजिकल यह देखते हैं और इसी तरह से लग रहा है यहां पर पूरा चार तरह अहां भारत का हैं दोस्तों अब हम लोग आ गए हैं रेल्वे स्टेशन के साइट पर यह देखिए आप हैदराबाद का यह रेल्वे स्टेशन का पोर्ड पेट सब्सक्ति यहां पर बहुत सारी मूविस की शूटिन हुए जैसे की चैनाई एक्सप्रेस की फीलिग यह पर हुई थी और आप देख सकते हैं अब बिल्कुल वैसे यह इन रेल्वे स्टेशन लग रहा है जैसे की नॉर्मल रेल्वे स्टेशन होता है और announcement भी हो रहा है बैखने के लिए भी बना हुआ है platform number वगेरा बिल्कुल उसका replica है बस यहाँ पर train के डब्बे हैं बस पट्रिया नहीं है इंट ट्रेनों की और यह देखिए किताबे stall बद किताबे नहीं है बिल्कुल same replica है और वो shooting के यह जो director इसे shoot करते हैं वो देखिए तो हम लोगों ने railway station का set भी देख लिया है और बस ऐसा लग रहा है कि हम लोग रियल के railway station से आ रहे हैं तो दोस्तो फाइनली film city का सबसे last location जो हम देखने आए हैं वो है most awaited बाहु बली set जो morning से हम लोग सोच कर बैठे थे कि film city जाएंगे तो बाहु बली का set तो कमकल सभी देखना ही देखना है हमारी guide ने कहा है कि हम बाहु बली set में जाएंगे तो उस movie को हम ऐसा recall करने लगेंगे और यह देखिए यह बाहु बली का main gate माहिश्मती welcome to माहिश्मती माहिश्मती सामराजयम अजेयम तो अंदर चल की बहुत कुछ देखने में को मिलेगा पूरी बाहु बली की जो movie है हम लोगों की जो guide है उसने half an hour का हम लोगों को time दिया है कि बाहु बली set को पूरा देखकर आओ अंदर से movie में जो बाहु बली ने ये shivling को उठाया था ये वही shivling है और यहाँ पर बोदिखने बोखते तो बना हावी करने बाहु बाहु अली के मूवी की बाते कर रहा है ऐसा हुआ था ऐसा हुआ था मूवी था और यह है वह सिंहाजन जहाँ पर बलाएं बाहु बाहँ बाहँ पर बलाएं तो अब मैं आपको ले ठेल रही हूं माहिश्मती की जो पुल देवी है जहाँ पर बाहु बली ने युद्ध प्रारम करने से पहले अपना रक्त चड़ाया था माहिश्मती की देवी यह देखिए यह रही देव सेना के स्टेच्यू बनाया गया है बेडियों में जैसे मूवी में दिखाया था ना वैसा सेम स्टेच्यू है और यह अब स्टेच्यू थोड़ा सा तूट गया है तो बिल्कुल असली है तो जी बाहु वली का जो सेट है यह बनाया तो मूवी के लिए गया था लेकिन यह फिल्म सिटी में अभी हमेशा इस मूवी की सूपर सक्सेस्फूल सफलता के लिए हमेशा के लिए यह सेट जो है मैमोरेबल रहेगा इसलिए इसे लोग बहुत जादा देखना पसंद करते हैं और मुझे लगता है आगे भी इसी तरह से बहुत इस सेट को देखना बहुत पसंद करेंगे और मैं आपको दिखा देखी हूँ पीछे यह देखे बल्लाल देव की जो मूवी में मूत्री बनाई गई थी उसका उपर का यह सर और यह धड़का पार्ट जो है अपर पार्ट और यह ज्याद है इसा मूवी में दिखाया गया था गिरने के बाद तूड़ गया था इसी क सबसे पहले हम अभी हम जा रहे हैं त्रिल राइड के लिए इसके बाद लॉड कर हम यह हॉलिडे जो कार्निवल शो होने वाला वो देखेंगे तो आप भी हमारे साथ बने रहिए इस वीडियो में और हमारे साथ आप भी थ्रिल राइड का मज़ा लीजे और आप मैं अंदर चा रही हूँ और अब आप देखते हैं यह मॉनिंग वाल आप देखते हैं इस राइड से हमें किया साथ एक्सपिरियंस मिलता है आप देखते हैं इस राइड भी हम लोगों की कंप्लीट इस राइड में तो बहुत मादा आया क्यों मम्मी और हुपत मादा आया मुझे इस राइड में डर भी नहीं लगा यह उसमें डर लगा था यह तो खुले आसमान के नीचे इसलिए डर नहीं लगा पंद चीज़ों में दोस्तों हम लोगों की राइड सब कुछ कंप्लीट हो गया है और बस अब हम लोग जा रहे हैं एक शो बचा है और उसके बाद कार्नेवल आज का हमारा रामोजी इसलिए टोस्तों हो जाइड़ अज झाल सकते हम लोगा हैं लोग जाइड़ों में दोस्तों हो गाइड़ों में डर क्या है और यह जाँ कंप्लीप प्रण तो यहां से संफांटीन तक परेंगे रस्ते में यह बीटिफुल कुप्शूरत गार्टन्स और लाइधनिंग परेंगे पाउंटेन पी आप्डेग सकतें संफांटेन में दिननर्वियवस्ताभी है इककन नंची संफांटेन वरकु कार्निवर परेंगे रेंगे सामन्डी सो मध्यलों रुन्ने ट्वेंटी अंधवाइन गार्टन्स रुविल्थ। कलोफुल लाइटिंग्स पाउंटेन्स अनित् अण्यूदी प्रण्स के लोगों ने देख अपर एंजोई गिया है आप अपूजी सीवी में और अब शाम के साथ बज रहे हैं और जब हम यहां से पुछाने की तैयारी करने वाले हैं तो मैं आपको जाने से पहले यहां से यहां कहां गाइक दिखा देती हूं नाइट में तो तो अप्स दुब बाहरा है ज्योंकि लाइनिंग इसे ज्यादा है चारो तरफ लेंगे ने की जानदार लग रही है मैं तो चीज़े आपकी पर से पास्ति दिखा देती हूं झाल झाल यहां से कार्निवल जाने वाला है उसकी तैयारी के लिए अरेंजमेंट लिया गया है यह कार्निवल निकलने वाला उसी की तैयारी हो रही है झाल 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 हम लोग इतना ठक गहें कि मुझे तो लगरा में सोचे सोचे जाने वाली है जुरात दिन हो गया गुंते-गुंते और शाम से हो गई है अब रात रब आम लोगो और तलने का टाइम आज आज वाली है और रामजी फिल्म से का टूर यही बर होता है एंड आज मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तिल रहां बाइ कर दो